नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी बच्चों का MD CLASSES के यूट्यूब चैनल में। बच्चा कल शाम से एक बहुत बड़ी न्यूज वायरल हो रही है, बहुत सारे बच्चे कमेंट बॉक्स में पूछ रहे हैं, लगातार टेलीग्राम पे भी मैसेज कर रहे हैं कि क्या सर रेलवे की ग्रुप डी की परीक्षा का डेट अब खत्म हो गया, मतलब क्या ग्रुप डी की परीक्षा नहीं होगी? हमने कहा भैया क्यों नहीं होगी, तो बच्चे कह रहे हैं सर CET लागू हो रहा है, CET लागू हो रहा है, और क्या ये बिल्कुल सही बात है कि CET लागू होने के बाद ग्रुप डी की जितनी वैकेंसीज आ रखी हैं वो सभी कैंसिल हो जाएंगी? ये वीडियो में बहुत ध्यान से सारी बातें देखेंगे और आप सभी के लिए बच्चा मैंने एक बहुत बड़ा एग्जांपल ले रखा है जो एकदम इस CET को पूरी तरीके से क्लैरिफाई कर देगा कि आखिर CET आती है तो सरकार इसमें क्या करती है और CET लाने में फायदा किसका है और रेलवे ग्रुप डी पे इसका क्या असर पड़ेगा, वो सब कुछ हम देखेंगे। और अगर आप इस रेलवे ग्रुप डी की तैयारी कर रहे होगे या फिर एनटीपीसी एग्जाम्स की तैयारी कर रहे होगे, ये वीडियो पूरी की पूरी जरूर देखिएगा और वीडियो को बच्चों के साथ शेयर जरूर करिएगा। तो सबसे पहले हम ये चीज समझते हैं कि ये चीज आई कहां से, ये सारी बातें जो बढ़ रही हैं, सारी बातें जो आ रही हैं वो कहां से आई। तो पीआईबी इंडिया आप सभी को पता है, है ना, सारी ऑफिशियल अपडेट सरकार की तरफ से यहीं पे आपको देखने को मिलती है। इन्होंने 9 सितंबर को एक्चुअली में एक ट्वीट करा था जिसमें इन्होंने कहा कि कॉमन एलिजिबिलिटी टेस्ट जो है, यानी कि जो CET है, वो पूरे कंट्री में अक्रॉस द कंट्री 2022 के स्टार्टिंग में ही होना शुरू हो जाएगी और इसके दो सेंटर लद्दाख में भी दिए जाएंगे जो कि लेह और कारगिल होंगे, ऐसा कहना है डॉक्टर जितेंद्र सिंह का। आप सभी को पता है प्रेस रिलीज हुई और ये चीजें जैसे बाहर आई बहुत सारी अटकलें चलने लगी कि सर अब क्या होगा रेलवे का, क्या होगा एसएससी का, क्या चीजें होंगी। तो बच्चे बहुत बड़ा नहीं है, इसके लिए मैं एक एग्जांपल लेना चाहूंगा यूपी ट्रिपल एस सी पेट का। जैसे सेंटर ने लागू किया है CET, वैसे ही स्टेट ने लागू किया है, यूपी स्टेट ने, वो है पीईटी। अब CET और पीईटी क्या डिफरेंस है? बिल्कुल नहीं डिफरेंस है। CET में क्या है ध्यान से समझिएगा। CET अगर आप वहां पे अगर CET लागू होता है तो आपकी जो एसएससी की वैकेंसीज है, जो आपके पास रेलवे की वैकेंसीज है, जो आपके पास बैंकिंग की वैकेंसीज है, ये सभी वैकेंसीज एक में कंबाइन हो जाएंगी। मतलब जब आप क्या होता है अभी एसएससी में कितने टर्म्स होते हैं, सीजीएल होता है, सीएचएसएल होता है, एमटीएस होता है और सीपीओ होता है। फिर आपको क्या होता है कि सीजीएल के लिए चलो सौ रुपए का फॉर्म भरो, सीएचएसएल के लिए चलो सौ रुपए का फॉर्म भरो, एमटीएस के लिए चलो सौ रुपए का फॉर्म भरो और सीपीओ के लिए चलो सौ रुपए का फॉर्म भरो। इस तरीके से रेलवे का तो और बुरा हाल है भाई। अगर आरपीएफ की वैकेंसी आ गई तो चलो पांच सौ रुपए का फॉर्म भरो, एलपी की वैकेंसी आ गई तो चलो पांच सौ रुपए का फॉर्म भरो, ग्रुप डी की वैकेंसी आ गई तो चलो पांच सौ रुपए का फॉर्म भरो, या फिर अगर आपके लिए एनटीपीसी आ गई तो चलो पांच सौ रुपए का फॉर्म भरो। मतलब अगर आप एक साल में मान लो किसी जैसे तरीके में, जैसे एनटीपीसी और ग्रुप डी लगभग बराबर आई है, हमने हजार रुपए का सिर्फ फॉर्म भर दिया। अब इससे नुकसान किसका हुआ? अगर इकोनॉमिकली नुकसान देखा जाए तो हमारा नुकसान हो गया, हम बच्चों का नुकसान हो गया। कैसे? क्योंकि हमने इतना फॉर्म भर दिया। इसके ऊपर से हमारे पास लैपटॉप नहीं था, हम साइबर कैफे गए, उन्होंने भी सौ रुपए ले लिया कि भैया सौ रुपए तो फॉर्म भरा ही लग गया, या पच्चीस पचास रुपए एक्स्ट्रा ले लिया, पेमेंट करने का ले लिया कि भाई इतना पेमेंट करने का हो गया। तो ये सब जो आपके पास जो दिक्कत आ रही थी ना कि हम इतने सारे फॉर्म भर रहे थे, वो अब नहीं भरना रह जाएगा। आप सीईटी के लिए मात्र एक बार फॉर्म भरेंगे और आपका जो प्री एग्जाम है वो आराम से क्वालिफाई होना रह जाएगा, आपको प्री क्वालिफाई करना रहेगा। इसी तरीके जैसे यूपी ट्रिपल एस पेट में होता क्या था कि लेखपाल की वैकेंसी आई तो चलो सात सौ रुपए का वो फॉर्म भरो, भैया अगर हमारे पास स्वास्थ्य विभाग में भर्ती आ गई तो चलो वो फॉर्म भरो। तो सरकार ने कहा भैया पेट एक एग्जाम होगा जिसके आपको प्री को क्वालिफाई करना है, ये एक प्री एग्जाम होता है, इसको क्वालिफाई करोगे, इसके बाद आपकी कट ऑफ पे डिपेंड करेगा कि आप कौन से एग्जाम में बैठने लायक हो, या अगर आपकी कट ऑफ क्वालिफाई है, आपके वो नंबर क्वालिफाई है, तो आप एसएससी में चाहो तो वहां जाओ, बैंक में चाहो तो वहां जाओ, रेलवे में चाहो तो वहां जाओ। ये चीज आपका सीईटी होगा। जब सीईटी आएगा तो आपको सिर्फ एक बार फॉर्म भरोगे। साल भर में अभी ये प्रस्तावित था कि दो बार सीईटी होना है, अभी ये आगे होगा कि नहीं होगा ये डिपेंड करेगा आगे के जो आपके पास रिलीज आएगी, जो भी आपके पास नोटिफिकेशन आएगी, जो भी कॉरिजेंडम आएगा सरकार की तरफ से। प्री आपने दे दिया, अब आपको एक नंबर मिलेगा कि भैया जिनके 500 से ऊपर नंबर है वो सभी एसएससी में बैठ जाओ। मैं एक सिंपल सा नंबर ले रहा हूं, जैसे मानो 100 नंबर का पेपर हुआ, इन्होंने कहा जितने के 80 नंबर से ऊपर है भाई एसएससी के पेपर में आप बैठ सकते हो। आपने एसएससी के पेपर जाके दे दिया, जब भी एसएससी की वैकेंसी जाएंगी आपको फिर कोई अलग से फॉर्म भरने की आवश्यकता नहीं है। तो इकोनॉमिकली हर बच्चे के लिए बहुत बढ़िया है कि सरकार सीईटी लागू करे। हमें हजार तरीके के हर साल हमें अगर दस पांच हजार रुपए का फॉर्म भरे उससे भरने में छुटकारा मिले, वो चीज हम अपने पढ़ाई पर लगाए। और ऑनलाइन एजुकेशन आजकल इतना सस्ता हो गया है कि अगर आपके पास पांच हजार रुपया है ना बच्चा, तो आप आराम से कोई सा भी एग्जाम की तैयारी कर सकते हो। अगर मैं वनडे एग्जाम की बात करूंगा, सिविल की मैं बात नहीं कर रहा, मतलब कोई भी कोर्स, कोई कोर्स 400 का होता है, कोई कोर्स 500 का, कोई कोर्स 1000 का, बहुत ज्यादा चला जाता तो 1000 का, वो कोर्स आप पढ़ भी सकते हो, उसकी टेस्ट सीरीज भी बाई कर सकते हो, उसको रिवीजन भी कर सकते हो, और वही 5000 आप कोर्सेज को यहाँ पे फॉर्म को भरने में दे रहे थे, आपका यही बचेगा और आप इससे पढ़ाई कर लोगे, क्योंकि ये भी बड़ी मुश्किल से आता है। इसको अगर आप सिर्फ फॉर्म भरने में वेस्ट कर दोगे तो फिर सारी दिक्कतें हो जाएंगी। यही चीज ऑफलाइन में जाओगे तो 5000 का सीधे 50,000 लग जाएगा अगर आपने एक दो एग्जाम की तैयारी शुरू कर दी तो। तो ज्यादा बेटर कम समय में <coughs> अच्छी तैयारी आपके लिए होगा। <coughs> अब मैं अगर आपको यही पांच जगह अपना बता दूं तो जो बच्चा ग्रुप डी के VOD कोर्स से जुड़ा होगा बच्चा, हमने एक कोर्स निकाल रखा था जिसका नाम था VOD बैच। ये किसके लिए था? ये स्पेशली था RRC group D exams के लिए। अब आप इस कोर्स की विश्वास मानोगे कि हमने इसकी जो फीस रखी है वो मात्र मात्र दो सौ उनचास रुपए रखी है। और दो सौ उनचास में क्या चीज मिल रहा है? एक तो आपको सारी क्लासेज मिल जाएंगी, जितनी भी क्लासेज है, चाहे आपको ग्रुप डी के, चाहे साइंस की बताएंगे तो साइंस की 50 घंटों से भी ज्यादा की क्लासेस, मैथ्स की क्लासेस, सब कुछ मिल रहा है। और वो कैसे मिलेगा? जब आप कूपन कोड स्पेशल लगा दोगे तब आपको ये मात्र दो सौ उनचास में मिल जाएगा हमारे ऑफिशियल ऐप से, जिसका लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। इसके अलावा इसमें हमने रैंकर्स बैच, जो सबसे फेमस बैच रहा है MD CLASSES का, उसके भी 10 टेस्ट आपको बिल्कुल फ्री में दे दिए।
इसके अलावा हर सब्जेक्ट की आपको चैप्टर वाइज सीट भी जो है इसमें आपको नवंबर के स्टार्टिंग से मिलना शुरू हो जाएँगे विद कंप्लीट सोल्यूशन के साथ। अब ये भी सोचो, इसके अलावा आपको पाँच एक्स्ट्रा सीट भी मिलेगी फॉर योर प्रैक्टिस के लिए। तो क्या ग्रुप डी में इससे सस्ता बैच आज तक आपने कहीं देखा है? लोग एक इंडिविजुअल बैच मात्र एक सौ निन्यानवे में निकालते थे, हमने पूरा कोर्स दो सौ उनचास में निकाल रखा है। यह हमारे ऐप पे अभी भी अवेलेबल है। ऐप के सेक्शन में कैसे जाना होगा मैं आपको लास्ट में बता दूँगा। तो सीटी सबसे आसान पेपर होगा और आपके लिए बढ़िया भी होगा। जो बात ध्यान रखिएगा बच्चा, अगर पहली बार सीईटी होगा तो हम इस पेपर को बहुत आसानी से क्वालिफाई कर लेंगे। बस हमें अपनी मेहनत को जोरदार रखनी होगी, मेहनत अपने जबरदस्त रखनी होगी। ये तो सीईटी की बात होगी। अब बात आती है कि सर क्या रेलवे लागू करेगा या सीईटी की परीक्षा, क्या रेलवे का जो ग्रुप डी होगा वो सीईटी के अंतर्गत होता होगा? तो मैं बोलूँगा भैया बिल्कुल नहीं होगा। देखो जब पेट आया था तो पेट से पहले की जितनी वैकेंसीज थी उसमें पेट नहीं आया था। मतलब यूपी सरकार ने जब पीईटी लागू किया था तो पीईटी से पहले जितनी वैकेंसीज थी वो बिल्कुल भी पीईटी के अंतर्गत नहीं आ रही थी, वो अलग वैकेंसीज जा रही थी। इसी तरीके से जब केंद्र सरकार सीईटी लागू करेगा तो जितनी वैकेंसीज पहले आ रखी है, क्योंकि रेलवे ग्रुप डी की वैकेंसीज तो 2019 में आ रखी थी, तो जितनी वैकेंसीज पहले आ रखी उस पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा, 2022 से लागू होगा। इसका मतलब यह हुआ कि 2022 के स्टार्टिंग से जितनी वैकेंसीज आएँगी वो सभी सीईटी के अंतर्गत होते जाएँगी। मतलब बच्चा पहले सीईटी क्वालिफाई करेगा, फिर उस वैकेंसीज के अंदर जाएगा, अपना उसको क्वालिफाई करेगा और फाइनल सिलेक्शन लेकर नौकरी लेगा। मे भी हो सकता है इससे प्रोसेस और तेजी से होने लग जाए, क्योंकि सरकार के ऊपर प्रेशर होगा कि भाई इस बार सीईटी में चार करोड़ बच्चा बैठा, दो करोड़ बच्चा बैठा, सरकार के ऊपर जोरदार प्रेशर होगा, उन सभी बच्चा एक साथ आएगा कि सर हमारी नौकरी लगाओ, नौकरी लगाओ, वैकेंसीज निकालो। ये बढ़िया भी बात है और हो सकता है इस वजह से सरकार इस चीजों को करने में लेट भी कर रही हो। अब एक यहाँ पे हमारे भाई आप सभी को पता है न्यू वाले जो है वो बहुत बेहतरीन, बहुत मेहनत करते हैं बच्चों का डाटा निकालने में, और उन्होंने एक डाटा यहाँ पे सरकार की तरफ से निकाल रखा है जहाँ पे जितनी वैकेंसीज खाली हैं वो सारी वैकेंसीज इन्होंने बता रखी है <clears throat> कि रेलवे अभी तक तीन लाख से भी ऊपर वैकेंसीज खाली, ये वैकेंसीज ग्रुप डी के नौकरी को छोड़कर है, सीआरपीएफ वगैरह, आरपीएफ, आरपीएफ एसआई वगैरह में सारी वैकेंसीज खाली हैं। ये भी वैकेंसी जब आएँगी 2022 के आसपास में तब आपको ये सभी सीईटी के अंतर्गत होंगे। तो एकदम उसके लिए परेशान ना होइएगा कि सीईटी होगा या हमारा ग्रुप डी फंसेगा। तो ग्रुप डी का एग्जाम अपने आप होगा, पढ़ाई को फोकस रखो बच्चा। <clears throat> पढ़ाई नहीं फोकस रहेगा तो अभी आप जो तैयारी कर रहे हो, मान लो कि रेलवे ने एक महीने दो महीने बाद ही पेपर का EXAM DATE दिया, फिर आप ही आओगे और कहोगे सर जी हमारा पेपर दो नंबर से रुक गया, हमारा पेपर तीन नंबर से रुक गया। जो बच्चा अभी से लगा रहेगा वही जाके सिलेक्शन पाएगा और वही मेहनत करेगा और वही जोरदार भाई सिलेक्शन होगा, अदरवाइज कोई फायदा नहीं है। एक दिन की तैयारी से कुछ नहीं होता, वो कभी कभार आपका लक हो जाता कि भाई आपने एक महीना तैयारी कर लिया, फोड़ दिया, वो हमेशा काम नहीं आती। CBT वन में आपने ये चेक करके देख लिया होगा कि आपने कितना बढ़िया करा है। आपकी तैयारी तभी सफल होगी, तभी सक्सेस होगे जब आप बेहतरीन मेहनत करोगे। बच्चा हमें आपको रैंकर्स बनाने के कगार पे ले जा रहा है और आप इस रैंकर्स बनाने के कगार को खुद को क्यों डुबो रहे हो? हमने इतनी बढ़िया तैयारी करा रखी है ग्रुप डी के हर कोर्स में करा रखा, रैंकर्स बैच में 25 सेट आपको दे रखे हैं। अब आपको सारी चीजें रिवाइज करनी है, बट फिर भी बच्चा अभी भी खाली बैठा हुआ है, पढ़ाई नहीं कर रहा, वो सोच रहा पेपर होगा या नहीं होगा। एक बार ये बात मान सकते हैं कि मन में दो ढाई सालों में चीजें आ गई हैं कई सारी, लेकिन फिर भी अभी ऐसा थोड़ी है कि बहुत कुछ चीजें चेंज हो गई है। पेपर तो होना ही होना, किसी भी पल आपके पास अपडेट आ सकता है। तो बिल्कुल जुड़, <coughs> जुड़ जाइए। <coughs> दो सेकंड पानी पी लेते भैया। तो बिल्कुल तैयारी करते रहिए और एकदम परेशान ना होइए कि सर हमारे पास जॉब होगा, नौकरी आएगी कि नहीं आएगी, क्योंकि पिछले बार का हो चुका सेटलमेंट। बस आपको अब मेहनत करना बच्चा, अब समय निकल जाएगा तो हो सकता आगे कुछ भी ना हो पाए। तो जुड़ जाइए सभी बैचेस से। VOD बैच अगर आपने नहीं लिया तो ले लीजिएगा। इसके अलावा हमने CBT 2 का तहलका बैच भी निकाल रखा बच्चा, जीडी के लिए फ्री क्लासेस भी चला रखी, बहुत फ्री क्लासेस चला रखा, आपको कहना ही नहीं पड़ेगा कि सर खाली पेड क्यों आ रहा, इतनी फ्री क्लासेस चला रखा कि आपको मजा आ जाने वाला है। तहलका बैच अगर आपने नहीं लिया होगा, बहुत आसान और बहुत सस्ता बैच है, मात्र सात सौ उनचास में। ये CBT 2 SPECIAL बैच है। 4000 से भी ज्यादा एडमिशन इस बैच में हो चुके हैं और ये बैच मात्र और मात्र सात सौ उनचास का पूरा तहलका मचाने के लिए है CBT 2 वाले बच्चों के लिए। कूपन कोड 4000 लगाएँगे क्योंकि 4000 पे एडमिशन रुक जाएँगे ये अगले, ठीक है। जुड़ जाइएगा, थैंक यू सो मच। तैयारी करते रहिए, फोड़ना इस बार इस चीज को खाली ध्यान रखना होगा। हर चीज का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिलेगा। ऐप बहुत आसान है और ऐप पे अगर आप जाना चाहोगे तो बिल्कुल आसान ऐप है, आप सिंपल सा देख सकते हो। ये आपके लिए MD CLASSES OFFICIAL app होगा। इस ऐप पे आपको जाना है, पोस्टर दिखेगा, पोस्टर स्लाइड करोगे तो CBT 2 का तहलका बैच भी मिल जाएगा, एसएससी जीडी का भी मिल जाएगा और VOD बैच भी मिल जाएगा। नहीं मिल पा रहा है, पेड कोर्सेज वाले सेक्शन में जाइए, ऑल कोर्सेज में क्लिक करके भी आप ले सकते हो और कूपन कोड आपको यहां पे लगाने का ऑप्शन मिल जाता है। एसएससी जीडी बैच लेना चाह रहे हो, वीडियो लेना चाह रहे हो तो आपको यहाँ पे स्पेशल कोड लगाना है। CBT 2 का तहलका बैच जुड़ना चाह रहे हैं तो आपको वहां पे कोड जो लगाना होगा वो कौन सा लगाना होगा, 4000। Thank you so much, bye bye, good night, take care, thank you so much guys.